नमस्कार दोस्तों । स्वागत है några Indie No理 Show में दोस्तों इस वीडियो में हम compare करने वाले हैं दुनिया की दो ऐसे देशों के कुछ ऐसे fighter jet के जो अपने आप में बेश्ट माने जाते हैं आप दोनों देश अपने फैटर जेट को बेस्ट मानते हैं और दोनों का एक तरह से प्लान है कि इन फैटर जेट के जरी भाविशे में एक military superpower अपनी कायम की जाए है जी हाँ और एक फैटर जेट का नाम है Chengdu J20 ये चीन का 5PD का लड़क विमान है और दूसरी तरह है अमेरिका का F-35 Lightning II फैटर जेट जी हाँ दोनों के बारे हम पूरी डीटेल से compare करने वाले हैं और मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता भी रहूँगा दोनों की specification और जिससे कि आप अच्छे से समझझ पाएं और साथ ही एंड में इस वीडियो के एंड में हम दोनों को एक तरीके से एक conclusion निकालेंगे कि दोनों में आखिर किसमें सबसे जड़ा दम है और किसमें यह ताकत है कि वह एक दूसरे को गिरा सके है और साथ भी देखें कि दोनों ही फुस्तो नहीं हो जाते है जी हाँ ऐसा भी हो सकता इसलिए वीडियो को एंड तक जिरूर देखेंगा जिससे के आपको सारी सीजए वीडियो का सार आपको एंड में ही मिलेगा चलो उस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं सबसे पहले जान लेते हैं कुछ जनरल बातें तो J-20 जो फैटरजेट है इसे एक तरह किस रोल के लिए बना गया तो ये एक स्टेल्थ एर सुपरियर्टी फैटरजेट है चायना इसे बनाता और इसका जो मैनफेक्चरिंग है वो करता है चेंगदू एरोस्पेस कोपरेशन और जो पहले फ्लाइट इसकी हुई थी वो हुई थी ग्यारा जनुवरी 2011 को यानि आस से नौ साल के करीब पहले और ये इंट्रोडक्ट असली तरीके से सेना में स्वामिल कब किया गया था 10 मार्च 2017 को और अभी भी ये सर्वीस में है जी हां और कितने सर्वीस में लगबग 8 तो इसके प्रोटाइप है और 20 इसके इनिशल प्रोड़क्शन फाइट है यानि करीबन 20 ही आप मानिये आठ तो जो प्रोटोटाइप में तो मेली टेस्टिंग में इस्तमाल किये जाते इस प्रोग्राम की कोश्ट कितनी मानी जाती है करीबन 5 अरव डोलर यानि कम सस्ते मन गया था इसका कारण़ में आपको मैं बता दूँगा वीडियो कारण़ में कि इस इतने सस्ते में 5 फी डिकरण़ की मान उनने बना कैसे लिया लेकिन अगर इसकी यूनिट कोश्ट यानि कर कोई देशी से खरीदता है तो इसकी एक फैट जट की कीमत कितनी पड़ती है करीबन 100 से 120 मिलियन डोलर के आसपास इस्टिमेट जी याँ अब बात कर लेते हैं एक तरीक से लोकिड मार्टिन के जो F-35 की जो अमेरीकी F-35 उसके बारे में तो इसका रोल है Stealth Multi-Role Fat Zet है यह से United States के एक Fat Zet है और इसके manufacturing करती है लोकिड मार्टिन एरनोटिक्स और इसकी first flight हुई थी 15 December 2006 को और आज से करीबन 13 साल पहले और इसके करीबन 3 variant आते हैं F-35 A, B और C बस इसमें फरक क्या है जो F-35 B है वो vertical landing कर सकता है यानि कि helicopter जैसे उतर सकता है और जो F-35 C है वो सबसे advanced version है वो helicopter जैसे उड़ान भी भर सकता है जो helicopter जैसे ही land भी हो सकता है यानि कि उसकी खासेती है यानि कि वो छोटे से छोटे platform पर उतारा जा सकता है उसके लिए कोई आपको बहुत बड़ा जैसे कि aircraft carrier होते हैं जो billions of dollars के होते हैं वो बनाने की ज़रुरत नहीं है इसलिए जो sea rent है ये navy के लिए काफी अच्छा माना जाता है इसके प्रोग्राम के कोश्ट कितनी है करीबन 4500 billion dollar जी हां लेकिन अभी की नहीं है 200 Arab dollar के आसपास research उसके total production में ये काफी महंगा बना है इसका भी कार्ण मैं आपको तभी बनाऊंगा बताऊंगा कि इतना महंगा क्यों बनाई है जब मैं Chengdu J20 के सस्ता कान बताऊंगा तो वीडियो को end तक आप देखते रहेगा और अब बात करें अब तक कितने बनाई जा चुके है तो अमेरिका को अभी तक इसके काफी जादा order आ चुके है 500 billion dollar के उसके उपास इसके orders है यानि कि दुनिया भर से देशों ने से खरीदा और इसके करीबन अगर मैं अभी वताओ कितनी unit इसकी बन चुकी है तो करीबन यह कहा जाता है साड़े 300 unit इसकी बनाई जा चुकी है और इस साल के अंत तक अमेरिका का प्लान ने इसे 400 को क्रोस कर दिया जाए जी है अब बात कर लेते हैं इसके detail specification के बारे में और मैं आपको स्कीन पर दिखाता भी रहूंगा दोनों फैटजेट की जिससे कि आप दोनों के बारे में अच्छे से compare कर पाएंगे सबसे पहले बात कर लेते हैं चेंगदू J20 के बारे में तो इसे एक पाइलेट चलाता है इसकी length है करीबन 66 feet और जिसका wing span या नि चोड़ा यह करीबन 44 feet बात कर लेते हैं इसका जो empty weight है करीबन होता है 19,000 kg और gross weight है या टोटल होता है करीबन 32,000 kg और maximum take off weight है वो है 37,000 kg बात कर लेते हैं लोकिट मार्टिन के F-35A की तो इसके एक बंदा चलाता है यानि कि एक ही pilot चलाता है उसकी length है करीबन 51 feet, wing span है 35 feet और height है करीबन 14 feet बात कर ले बात कर लेते हैं empty weight है उसका करीबन 13,000 kg, gross weight है 22,000 kg और maximum take off weight है 31,000 kg यह काफी कम है अगर compare करें चेंग दूजे 20 से अब बात कर लेते हैं performance के बारे में इसमें performance में जो सबसे पहले speed देख लेते हैं तो maximum speed है जो J20 की है वो करीबन 2 Mach, range है 6000 km की, combat range 2000 है नहीं कि यूद के समय में कितने देर तक टिका रहा सकता है नहीं 2000 km का असपास का जो combat range है, service ceiling कितनी उचाई तक महुच सकता है, 66,000 feet की उचाई तक J20 महुच सकता है, अब बात कर लेते हैं F-35 की performance की, तो इसकी बात कर लेते हैं जो इसकी maximum speed है 1.6 Mach है जी हां, और range है करीबन 28-100 km, जो काफी कम है मेरे 1500 km के आसपास, और बात कर लेते हैं अब जसकी service ceiling कितनी उचाई तक पहुच सकता है, करीबन 50,000 feet की, जी हां, लेकिन इसका कार्ण क्यों है, इसकी performance J20 के हिसाब से low क्यों है, क्योंकि इसका engine है, वो single engine है, और जो J20 का engine है, एक तरीक से double engine है, मैं उसका भी आपको बता देता ह लेकिन इसकी performance जैसी एक तरीक से show की जाती है, वैसी इसकी है नहीं, और इसी engine की वज़े से पूरी तरीक से stealth भी नहीं कहा जाता, करण मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इस engine को, जो stealth coating के अंदर नहीं लगखा जा सकता है, क्योंकि काफी बड़ा engine है, WS engine, और इसी वज पर लेगा F-35 के मुकाबले, क्योंकि F-35 का engine है, वो इसके shell के, जो F-35 का shell है, उसके अंदर feet होता है, जबकि यह बाहर की तरफ निकला हुआ ता है, इसलिए इसे पकड़ा जा सकता है, आसानी से, अब बात कर लेते हैं, इसलिए इसे इतना अच्छा stealth fatzate नहीं माना जाता, अब बात कर लेते हैं, इसमें हतियारों के बारे में, तो armament के बारे में बात कर लेते हैं, तो internal bay होते हैं, दोनों fatzate में, external bay भी होता है, लेकि पहले internal bay क्योंकि, अखर हम बात करें, पांची पीडे के stealth fatzate के, तो stealth तभी रहेगा, जब उसमें, मतलब कि अंदर की तरफ internal bay ह होते हैं, यानि compartment वो shell होता है, जिसके अंदर fatz, जो हतियार रहते हैं, तो कुण-कुण से internal bay में लगते हैं, पहले J20 के बने बात करें, इसमें PL series की 10, 12, 15, 21, जो missile हैं, वो लगी रहते हैं, इसके लगवा LS6 missile लगा जाते हैं, यानि कोई खास missile नहीं, चीन ने खुद ही developed कि और आप सभी जानते हैं, चीन की क्या quality है, और इसके लगवागर externally यानि कहीं ऐसा भी हो के बाहर की तरफ हतियार लटका कर जाए जाएं, तो इसमें चार missile ही लगाए जाकते हैं, यह PL और LS series की, अब बात कर लेते हैं, लोकिट मार्टिन की, तो लोकिट मार्टिन का जो एक इसमें टेस्टिंग चल रही है, MBDA की Meteor missile की, जो Block 4 वाली missile है, इसके लावा Air to Surface वाली missile इसमें AGM, AGM की बहुत सारी missile इसमें लग जाते हैं, इसके लावा Sphere की 3 लग जाते हैं, Joint Air to Ground missile इसमें लग जाते हैं, Joint Strike missile लगा जाते हैं, Anticip missile में इसमें AGM-150, 8CLR, ASM missile इसमें लग जा सकते हैं, इसके लावे बहुत रही किसमें मिसाइल है, MK-77, M-20, Rocket I-12 cluster bum इसमें लगाए जा सकते हैं, तो यह काफी आगे की चीज़ है, J-20 के मुकाबले, यह J-20 अगर बात कड़े हम conclusion में, कि कौन किसके सामने टिकता है, तो देखे, अगर आप specification देखेंगे, तो 2-4 चीज बनाया जाते हैं, यानि कि ऐसी जगा बेजना, जहाँ पर हैवी एक तरीके से सेना की deployment हो, या फिर वहाँ पर radar हो, और ऐसी दोरान, अगर दोनों को side by side आप उड़ाएंगे, तो J-20 को आसानी से पकड़ा जा सकता है, क्योंकि जो WS engine है, यह एक तो काफी जादा heat करता है, दूसरा यह बाहर की दरफ अपने shell में ने fit होता है, बाहर की दरफ लटकावा तो इसका radar cross section जादा होता है, इसके लावा यह बहुत जादा heat करता है, तो इसलिए इसे heat seeking missile से आसानी से मार कर गिरा जा सकता है, जबकि F-35 के साथ ऐसा नहीं है, वो कम हतिया ले आ सकता है, कम लंबी दूरी तक जा सकता है, लेकिन जितनी भी उसकी रेंजर उसी इलाके में उसे काफी perfect माना जाता है, तो यहनि कि अगर हम बात करें, दोनों fat rate के मामले में, तो दोनों में कुछ-कुछ कमिया है, कुछ-कुछ खामिया है, लेकिन इन दोनों का ही comparison करें, तो इसमें अगरा भी technology से बना है, इसका engine रश्या से लिया गया है, तो इसलिए engine में सबसे दर पैसा खपता है, इसके लबाब जो इसकी stealth coating है, इसकी technology चुराए गई है, अमेरिका से, तो यहनि लगवग हर देश से चुराए गई है, इसकी कुछ जो specification है, वो चुराए गई है, रूस के यह SU-57 जो fat jet था, प्रोग्राम था, उससे, यानि कि यह चुराए कर बनाया गया fat jet है, वो इसलिए इसे काफी perfect नहीं माना जाता है, जबी तो आप देखिए, इसकी पहली flat 2011 में हो गई थी, लेकिन आज तक भी यह सेना में mass scale पर त्यार नहीं किया जा चुका है, जबकि वह नहीं बात करें, अमेरिका के पास इसके भारी भरकम order है, F-35 के, इसके करीबन 500 order अमेरिका के पास आ चुके हैं, और लगातार देश इसके जहें जापान हो, कोरिया हो, लगातार 100,500 ऐसे fat jet के order उसे लगातार मिल रहे हैं, तो यानि कि F-35 यह काफी successful है, लेकिन ऐसा नहीं क F-35 भी perfect है, उसके भी काफी एक तरीकी से कमिया लगातार सामने आती रहे हैं, कि चाहे उसकी गन्स को लेकर हो, चाहे वो कुछी और चीज को लेकर हो, लेकिन छोटी मोटी कमिया जी ने लगातार अमेरिका अप्ग्रेड करता रहता है, क्योंकि वो उसकी खुद की तरीके से फेल रहा है चाहें, रश्चा के साथ हुई हूई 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 उनकी एक joint exercise उसमें फेल रहा है, तो यानि कि यह इतना successful fat jet नहीं रहा है, और इसे एक आ जाता है, कि यह जो एक तरीके से 10-15 साल पहले जो चीन एक project start किया था, अमेरिका पर जो उसकी fat jet की fleet है, उस प पर डालता रहा हूँ, ताकि आपको ऐसा content मिलता रहे, दोस्तों फिलाल तो इस वीडियो में इतना ही, इस वीडियो को like करना, share करना, channel को subscribe करना, बिलकुल मत बूलना, मैं आपके लिए ऐसा content लाता रहा हूँग, thank you very much for watching videos दोस्तों